अब नॉर्मल है, कोई भी औरत है तुम घर में से निकाल के चार दीवारी में से आदमी के आगे खड़े कर दोगे चारन के, तो भैया मेरी तो वैसे ही हालत खराब ही।
बोल नहीं पा रही थी ना, है ना,
अब मैं कह रही दो हज़ार, अब वो दो तो मैं खा जाई, हज़ार ही हज़ार निकले हो, नाम ना निकल रहा हो। मैं बोली वो ना करनी नौकरी, दे मेरे कागज ने। अब मैंने जैसे छीने तो बोले हेलो मैडम जाओगी नहीं, बिना सवाल के जवाब दिए। मैं बोली अब तो जन का होएगो, मैं रोन लगी।
तो ये रोने लगी। अब मैं थी बाहर, मेरे को आवाज़ आई, अरे गीता भाटी को बुलाओ, कहाँ फंसा दिया। इतनी सिंपल और एकदम साधारण थी, ऐसा नहीं है।
अभी तक आ, आ, आशा, आशा वर्कर बनी, कितनी डिलीवरी कराई होगी अब?
गिनती नहीं है भाई,
फिर बहुत डिलीवरी करा दी, आठ नौ साल हो गए।
बहुत कराती हूँ, कोई गिनती नहीं है। कहाँ बहुत दूर दूर से मरीज आ जाते हैं
प्यार की वजह से, व्यवहार की वजह से लोग भी आ जाते हैं।
एक आप आपको सवाल पूछना चाह रही थी।
हाँ, आपने जैसे सलमान खान की बात कर रहे थे आप, तो मैं ये कहना चाहती हूँ, क्या आप बिग बॉस से अगर ऑफर आए तो आप बिग बॉस जाना चाहोगी?
बिग बॉस बात कहाँ तक चली गई है?
देखो देखो, आपने मुझसे बेटी बहुत अच्छा सवाल जो किया, मैं तुम्हें सही बताऊं, जब उसमें ये मुझसे किया, जब उसमें लड़ते हैं
इस तरफ कैमरा इधर है।
मुझसे किया कुत्तन की तरह,
ना, लड़ते हैं ना, तो बड़ा ऐसा लगता है कि अगर हम लोग चले गए, अगर हम चले गए
बहुत अजीब तरीके से और बदतमीजी से। भैया ऐसे तो ना लड़ो जाएगा हम पे, हमारे बस की ना है।
तो क्या होगा हमारा।
की बात है।
देखो हम लोग सभ्य परिवार के हैं, हमने ऐसी गालियां नहीं देती हैं, लेकिन पता नहीं हमें शायद एक हफ्ते में ही निकाल के बाहर खड़ा कर दें
नहीं सुनिए, तारीफ में कुछ कह दीजिए ना इनकी, में एक आध तारीफ में कह दीजिए, हम आपकी भाषा सुनना चाहते हैं, अपने स्टाइल में भाषा सुनना चाहते हैं।
सभ्य तरीके में।
अरे हमारे मीडिया के बालक बड़े मलूक हैं, एक ते एक, सब समझदार बालक हैं, ठीक है। सबका ओढ़ने पहनने को लत्तान का ढंग बहुत अच्छा है, और क्या कहूँ
और मीडिया वाले अच्छे हैं कि नहीं हैं?
है। मीडिया वाले वैसे तो नालायक भी हैं, मुंह पे जो कि उल्टा सीधा निकलवा दें, जो कि कुछ भी के बाद है गुस्सा दिला के और फिर भुलवा देंगे और फिर वह दिखा देंगे बार बार हाईलाइट करके।
भी हैं, भी हैं, हाँ।
मेरा आखिरी सवाल है कि जैसे Seema Haider पाकिस्तान से आ गई है वापस, वो हिंदुस्तान आ गई है, तो अब आपका क्या मानना है कि Seema Haider को भारत की नागरिकता दे देनी चाहिए या फिर वापस पाकिस्तान रवाना कर देना चाहिए? इस पर आप
इसमें मैं दूंगी, ये नहीं देंगी। नहीं मैं देती हूँ, दोनों नहीं देते।
दोनों ना, आप दोनों, आप छोटो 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 छोटो, हाँ।
सुनिए, छोटा छोटा मैं बता देती हूँ, मैं बता देती हूँ। देखिए, उन्हें नागरिकता मिलेगी जब एजेंसियां अपनी क्लीन चिट देंगी। और दूसरी चीज़, उससे पहले हमारी सरकार से, हमारी सरकार से मैं बता दे रही हूँ, हमारी सरकार से ये निवेदन है कि मजनू के टीला पे जो पाकिस्तान से आए हिंदू भाई हैं
आप चाहते हैं कि नहीं? आप चाहते हैं कि नहीं? आप चाहते हैं कि नहीं?
दस बारह साल से शरणार्थी पड़े
उनको नागरिकता दी जाए, और इसे दी जाए ना दी जाए वो एजेंसी और सरकार तय करे।
ठीक, आप
भैया। मेरा भी यही कहना है, पहले Seema Haider से पहले जो मजलू के टीला पे आए हुए हैं शरणार्थियों को, उनको जो कि मिलनी चाहिए। और दूसरी बात, ये सब जाने सरकार, योगी जी और मोदी जी। मेरे कहने से ना वो रुकेगी ना वो जाएगी, ना आपके कहने से रुकेगी और जाएगी। तो सिरदर्दी क्यों लेनी, जो होएगा वो भी देखा जाएगा।
दो लोगों ने प्यार किया क्रॉस बॉर्डर, पंछी हवा के झोंके बोलते हैं ना, सरहद रोकता नहीं, लेकिन सरहद के इस पार पता नहीं क्या क्या हो गया और बात जो बोली गई पता नहीं कहाँ से कहाँ चली गई और ये स्टार बन गए।
कोई नहीं, सरहद ना इनको रोके।
ये मीडिया का नया समाजवाद है, सोशल मीडिया का समाजवाद है, जहाँ छोटे से छोटा व्यक्ति या साधारण सा व्यक्ति स्टार बन जाता है।